बिल्वाडा में महा कर्फ्यू छटे दिन भी जारी रहा इस दोरान जिला प्रशासन की सक्ती भी नजर आई हाला के एक निजी चिकसाले में करोना संदेगत 27 मरीज आये थे महिराध की बात यह रही कि 27 मरीजों में से 17 की रिपोर्ट नेगिटिव आई है इन में से 13 मरीजों को संकर्वन मुक्त होने पर उन्हें घर के लिए भेज दिया गया जिला कलेक्टर राजेंद्र फट ने कहा कि बांगर चिकसाले के डॉक्टरों की जब कोरोना पॉजिटिव रिपोर्ट आई तो हमारे सामने सबसे बड़ी समस्या वहां देखने आये मरीजों को तलाशना था इसी कारण हमने कारवई करते वे जिले में कर्फिय लगाया साथी 3000 टीवों के माध्यम से हर घर का सर्वे भी करवाया मैं पलिस अदिक्षक हरेंद्र माहवण ने कहा कि दान दाताओं की मदद से घर-घर भोजन सामागरी भी पहुचाई जा रही है सरोकार की जो पहले पुलिस के दुआरा जो की जा रही है उस कड़ी के अंदर में बताना चाहता हूँ कि इस दोरान पुलिस के विभाग की जितने भी वहान जो इस जूटियों में लगे हूएं अन्य अधिकारी जो लगे हूएं उन सभी लोगों ने अपने सामाजिक सरोकार को देखते हुए अपनी अपनी गाड़ियों के अंदर खाने के पैकिट रखवाए हुए हैं खास तोर से ऐसे लोग गरीब और असाहे लोग जो कि सड़क पर रहते हैं या जिनके खाने की व्यवस्ता नहीं हो पाती है डेली लोग अपना खाना खाते हैं उन सभी लोगों के बारे में जानकारी चूंकि पुलिस विभाग को रहती हैं क्योंकि उनकी गाड़ियों तरह वहां पर भी हमारी तरफ से चारा बठवाने के हमने व्यवस्ता की होई है और फिर यहां इंसिडेंट कमांडर सेंटर जो हमारा कारेले हैं क्रेक्टर्स कारेले उनकी रिपोर्टिंग उनके बीच में रेगुलर टच और जो हम कॉरंटाइन वहां हुए हैं गाउं के उनकी रोज की रिपोर्ट उन लोगों से प्राप्त हमारे कोराना कैप्टेंस करके हमें देते थे और जो भी व्यक्ति हमारा अब जो पहले सर्वे के अंदर गाउं में करीब 14-15,000 लोगों को खासी जुखाम जैसी चीज़ आई थी और उसके बाद जब सेकिंड सर्वे उन जोगा हम जोगों करी जोगों करना हरा हुषाम जेनज जुखाम जेखाम जब खासी करेंक।